बेगमगंज से हमारे संवाददाता भरत सिंह की रिपोर्ट। जन सुनवाई में गूंजा डीडी कॉलोनी का जल निकासी का मामला। दीनदयाल कॉलोनी में सरकारी नाले पर लोगों ने अतिक्रमण कर नाला अवरुद्ध करने से कॉलोनी में बारिश का पानी भरने से परेशान नागरिक पहुँचे जन सुनवाई में। दिया ज्ञापन, मिला आश्वासन। चार माह से जारी बारिश की वजह से दीनदयाल कॉलोनी के हर घर में पानी अपना कब्जा कर लेता है, जिससे कॉलोनी वासी के घर में रखा सामान गीला हो जाता है। जब पानी का तेज बहाव से आता है तो कॉलोनी के हर घर में पानी भर जाता है। पानी अपने साथ गंदगी, गंदे कपड़े, कीचड़, पत्थर पानी अपने साथ लेकर आते हैं। पत्थर पानी के साथ घरों में भर जाते हैं, जिससे लोगों को परेशानियों का सामना करना पड़ता है। कई बार तो लोगों के घरों में पानी के साथ सांप और बिच्छू गोहेरे भी जा घुसे हैं। कॉलोनी में रह रहे लोगों को डर और दहशत का माहौल है। इसकी वजह से कई किराएदार कॉलोनी को छोड़कर दूसरी जगह छोड़ जा चुके हैं। पानी के तेज बहाव से गंदगी आती है, जिससे मच्छर हो रहा है, लोग परेशान हो रहे हैं। कॉलोनी के रहवासी अपनी जन सुनवाई में दिया है ज्ञापन। ज्ञापन में लिखा गया है कि शासकीय भूमि अतिक्रमण से मुक्त कराने के साथ ही वार्ड नंबर 14, 15 व 16 का पानी ब्लॉक परिसर के सामने दीनदयाल कॉलोनी में तेज बहाव से आता है। उसे सड़क निर्माण में बनाई जा रही नालियों के माध्यम से पलक नदी और नाले में पहुँचाने की मांग की गई है। दो बार ज्ञापन दिए, दिए जाने के बाद तहसीलदार महोदय भी पहुँचे थे। उस भूमि को निजी भूमि बताकर नाले को नहीं खोलने दिया गया था, जिसके कारण कॉलोनी वासियों में जल भराव के कारण भारी परेशानी और बीमारियों की वजह से परेशान है। जल्द सुनवाई नहीं हुई तो उग्र आंदोलन करने को मजबूर हो जाएँगे। ज्ञापन में बताया गया है 12 सितंबर और 14 सितंबर को दिए ज्ञापन के बाद अधिकारियों के द्वारा कॉलोनी का निरीक्षण कर शासकीय नाले को अतिक्रमण मुक्त कर स्थायी रूप से खुलवाने के निर्देश तहसीलदार शत्रुघ्न सिन्हा द्वारा दिए जाने के उपरांत कुछ व्यक्ति द्वारा शासकीय भूमि, जो कलेक्टर रायसेन की भूमि है, अपनी निजी भूमि बताकर नाला नहीं खोलने दिया, जिसके कारण कॉलोनी वासियों को जल भराव के कारण भारी परेशानी उठानी पड़ रही है। ज्ञापन में मांग की गई है कि उक्त शासकीय भूमि को अतिक्रमण मुक्त कर वार्ड 14, 15, 16 का संपूर्ण पानी का निकासी ब्लॉक प्रांगण से होकर एकमात्र बस स्टैंड की छोटी पुलिया से बारिश का पानी गुजरता है, जिससे कॉलोनी वासियों को परेशानी उठानी पड़ती है। इसलिए उक्त वार्डों में आने वाले पानी की निकासी के लिए उसका ढलाव पलकमती नदी नाले तक किया जाए, उसमें पुलिया के माध्यम से बह सके और डीडी कॉलोनी वासियों के जल भराव से मुक्ति मिल सके। ज्ञापन की प्रतियाँ राजस्व मंत्री, प्रभारी मंत्री, कलेक्टर व सीएमओ को भेजी गई थी। बेगमगंज से हमारे संवाददाता भरत सिंह की रिपोर्ट।
आज ये ज्ञापन इस संबंध में दिया गया कि वार्ड नंबर तेरह में जो पानी का भराव है, वार्ड नंबर चौदह, पंद्रह, सोलह का संपूर्ण पानी ब्लॉक प्रांगण से एकत्रित होकर और वो पूरा वार्ड नंबर तेरह में जा रहा है, जिससे वो आए दिन यदि दस मिनट बारिश होने पर घुटने घुटने पानी भर के जन धन हानि की हो, पूरे वार्ड की हो रही है। और ये जो फोर लाइन बन रहा है, इसकी नालियों का कोई व्यवस्थित प्लान नहीं है और प्लान के ना होने के कारण ये पूरा ब्लॉक में इकट्ठा होकर आगे निकासी के साधन ना होने के कारण पूरा कॉलोनी भरने से आज जो ज्ञापन दिया गया है कि आ, आगे शासकीय जो नाला था उसे अवरुद्ध कुछ लोगों ने कर दिया है, वो खोला जाए एवं जो पूरा चौदह, पंद्रह, सोलह वार्ड का पानी एकत्रित ब्लॉक में हो रहा है उसे पलकमती नाले से मिलाने के लिए ये ज्ञापन दिया गया है और चेतावनी दी गई कि यदि भविष्य में ये जल्द निराकरण नहीं किया गया तो पूरे कॉलोनी वासी इसका उग्र आंदोलन करेंगे, चक्कर जाम करेंगे।
डबरा से हमारे संवाददाता आशीष शुक्ला की रिपोर्ट। हर वर्ष हर वर्ष की भांति इस वर्ष भी शिवा यूएस आईटीआई में बड़े धूमधाम से विश्वकर्मा जयंती मनाई गई। आईटीएम आईटीआई में विश्वकर्मा जयंती कॉलेज स्टाफ तथा छात्र छात्राओं ने हवन पूजन किया तथा विशाल भंडारे का आयोजन किया गया। इस मौके पर बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ और स्वच्छ पर्यावरण थीम पर अपनी अपनी ट्रेड में चित्रकला द्वारा प्रदर्शनी लगाई गई। अच्छा प्रदर्शन करने वाले छात्र छात्राओं को संस्था के द्वारा पुरस्कृत किया गया। इस अवसर पर छात्रों का संकल्प भी दिलाया गया है कि अपने जीवन काल में एक पौधा अवश्य लगाएँ। डबरा से हमारे संवाददाता आशीष शुक्ला की रिपोर्ट। गुना से हमारे संवाददाता राकेश जैन की रिपोर्ट। गुना जिले के तहसील आरोन में सूत्रों से मिल रही जानकारी के अनुसार डिप्टी कलेक्टर सोनम जैन द्वारा अवैध चावल की गाड़ी पकड़ी गई है, जो थाना आरोन में रखी गई है। इस संबंध में एसडीएम आरोन से जानकारी चाहिए तो बताया कि अभी वो जनसुनवाई में व्यस्त हैं। आरोन की पुलिस की मदद से एक बड़ी सफलता हाथ लगी। एक ट्रक में भरकर ले जा रहे गिरफ्त में आए ट्रक में करीबन 25 टन अवैध चावल है। ट्रक में भरा हुआ है। साथ ही दो दुकानों को सील बंद किया गया है। ट्रक में भरे चावल की कीमत लाखों के करीब बताई गई है। आरोन से हमारे संवाददाता राकेश जैन की रिपोर्ट।